प्रसाद जी आप लोगों को संबोधित करेंगे।
आदरणीय अनिल बलूनी जी, सभी पत्रकार मित्रों, नमस्कार। मुंबई में जो बैठक हुई और उसके बाद जो प्रेस में बातें आई, पार्टी के राष्ट्रीय मंच से उसका उत्तर देने के लिए मैं आपके सामने उपस्थित हूँ हमारे केंद्रीय कार्यालय में। और ये तीसरी बैठक थी, पटना, बेंगलोर, मुंबई। इस पूरे बैठक में तीसरी बार क्या आपको भारत का कोई विजन दिखाई पड़ा? क्या गरीबों के कल्याण के लिए कोई प्रामाणिक विकल्प सामने आया? क्या देश की महिलाओं, बच्चों, स्वास्थ्य के लिए कोई ठोस बातें कही गई? क्या भारत की संप्रभुता, सुरक्षा, आतंकवाद के खिलाफ प्रामाणिक संकल्प का कोई संकेत दिया गया? और क्या देश के विकास, ढांचागत और औद्योगिक विकास की कोई रूपरेखा प्रस्तुत की गई? In the third meeting of the so-called alliance, there was no vision for the development of India, no roadmap for the upliftment of poor, no strategy to address the concern for the farmers as they claim, or the women or the children. And the most important, forget roadmap, not even an acknowledgement of the threat to India from terrorism, radicalization and secessionist forces. Bharat में डाइवर्सिटी है। ये लोग भारत में विकल्प की तलाश करने निकले हैं और इनकी पूरी कोशिश सिर्फ एक है, नरेंद्र मोदी जी को मन भर गाली पढ़ो। That's all. There is only, their only recurrent theme is abuse Shri Narendra Modi ji as much as possible.
तो आज के उनके प्रेस में और आज के उनके टिप्पणियों में विकल्प की तलाश नहीं थी, कौन नरेंद्र मोदी जी को कितना शापित कर सकता है इसकी प्रतिस्पर्धा थी। There was only competition as to who exceeds whom in cursing, abusing Narendra Modi ji. ये लोग चले हैं देश को बनाने के लिए। ये आरोप लगाते हैं कि नरेंद्र मोदी जी स्वयं और उनकी सरकार अधिनायकवादी है, सवालों का जवाब नहीं देती, संविधान के अनुसार नहीं चलती है। मैं आप पत्रकार मित्रों से आज एक बात कहना चाहता हूं। यह तीसरी बार हुआ है कि नेता बैठे हैं, कोई पत्रकारों के प्रश्नों का जवाब नहीं दिया गया। I am repeating. <clears throat> Patna में एक दो सवाल हुआ, फिर नीतीश ने कहा हो गया हो गया। बेंगलुरु में कहा गया समय नहीं है, और मुंबई में आपने देखा। तो आप सवालों का जवाब नहीं देंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। कैसी ऑर्गेनाइज हुई छोड़िए, उसको मुझे कुछ नहीं कहना, लेकिन आरोप हम पर लगाएंगे। ये कौन सा आचरण है भाई? लेकिन आज मुझे सबसे कौतूहल हुआ है जो तथाकथित इंडिया का रेजोल्यूशन जो है, ये मेरे पास है, जो उसको रिलीज किया गया है। जरा मैं उसको पढ़ना चाहता हूं। We the India parties hereby resolve to contest the forthcoming Lok Sabha election together as far as possible. Seat sharing arrangements in different states will be initiated immediately and concluded at the earliest in a collaborative spirit of give and take. ये गिव एंड टेक शब्दावली ने मुझे बहुत ही प्रभावित किया है। प्रभावित क्या कहूं, कौतूहल दिया है। किंतु कोई आश्चर्य नहीं है ना, इस अलायंस के लोग गिव एंड टेक की भाषा से बहुत परिचित है। इनकी पूरी राजनीति गिव एंड टेक पर आधारित है। पूरा two G give and take था, पूरा coal scam give and take था, पूरा आपका कॉमनवेल्थ गिव एंड टेक था।
और लालू प्रसाद जी और उनकी सरकार ने तो गिव एंड टेक की पराकाष्ठा प्राप्त कर दी साहब। चारा घोटाले में सजा मिल गई, एक नहीं कई केसेस में हैं बेल पर। तो साहब नए नए प्रकरण खुलते हैं, जमीन दो नौकरी लो। तो गिव एंड टेक का इससे बड़ा नमूना क्या हो सकता है? मैंने एक बार कहा था और आज इनकी बैठक के बाद, इनके प्रस्ताव के बाद उसको मैं दोबारा दोहराना चाहूंगा। अनिल बाबू पहाड़ के पंडित जी हैं, तो इनसे हमारी आध्यात्मिक चर्चा भी कभी कभार होती है। तो ये अपनी संरचना जो है ये पंच तत्वों से हम बने हैं। हाँ, भारतीय संस्कृति संस्कार में, हिंदू सनातन धर्म में हम कहते हैं कि ये जीवन पांच तत्वों से बना है: जल, थल, नभ, वायु, अग्नि। The human existence owes itself to five elements: the earth, the fire, the air, the sky and the आपके एयर बताया। अब आप देखिए, इन लोगों ने किसी भी तत्व में भ्रष्टाचार को नहीं छोड़ा। <clears throat> ये है इनकी बिसात। आज हम देश को दोबारा बताना चाहते हैं। अब जरा थल के भ्रष्टाचार की बात लीजिए आप, क्या क्या हुआ। कॉमनवेल्थ हुआ, आदर्श घोटाला हुआ, बिहार में चारा घोटाला हुआ, बिहार में अलकतरा घोटाला हुआ। इनको थल से ही संतोष नहीं हुआ तो पाताल में भी चले गए, वहां कोयला घोटाला कर दिया इन लोगों ने। आकाश में हेलीकॉप्टर घोटाला कर दिया। और वायु क्या है? टू जी तो वायु से ही चलता है ना, तो पूरा तो टू जी या स्पेक्ट्रम घोटाला है वायु के साथ। समुद्र की जल की बात लीजिए तो सबमरीन घोटाला हुआ वहां पर। और अग्नि के बारे में बहुत चर्चा हम लोग कर चुके हैं कि बीकानेर में जो दामाद को जमीन दी गई है, सूर्य के किरणों से अग्नि निकालने के लिए वहां प्लांट लगाए जाएंगे, उसमें कितना एफआईआर हुआ आप जब भी जानते ही हैं। तो this is the record of the so called India parties.
और वो हमें सीख दे रहे हैं। तो इस <clears throat> तीसरी बैठक का एकमात्र नतीजा यह है कि उन्होंने अपने गिव एंड टेक प्रिंसिपल को फॉर्मली पॉलिटिकली भी माना है। न कोई संयोजक बना, न कोई कमेटी बनी, एक गिव एंड टेक प्रिंसिपल को स्वीकार किया गया। चलिए, उनकी बात है। हम एक बात ज़रूर कहना चाहते हैं, लेटेस्ट सर्वे में नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता प्यू सर्वे में आपने देखी है, दुनिया में भी देखी है, भारत में भी देखी है। ये कैसे शब्दों का प्रयोग करते हैं लालू प्रसाद जी, राहुल गांधी। लालू प्रसाद जी आप बेल पर हैं, पता है ना आपको? हाँ, इससे अधिक मैं नहीं बोलूँगा। और आप प्रधानमंत्री के बारे में क्या क्या कहते हैं, इतनी शर्मिंदगी भरी बात तो मैं बोल नहीं सकता। आप सभी जानते हैं उन क्या शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, क्या दबा देंगे उनका, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। <clears throat> लेकिन आज कुछ राहुल गांधी के बारे में फिर बताने की जरूरत है। राहुल गांधी जी, क्या आप चीन के प्रवक्ता हो गए हैं क्या? और यह बात हम बड़ी जिम्मेवारी के साथ बोलना चाहते हैं। Mister Rahul Gandhi, have you become the spokesperson of the Chinese establishment? और यह बात मैं बहुत जिम्मेवारी से कहना चाहता हूँ कि भारत की सेना ने लद्दाख के बारे में बार बार बताया है, गलवान में क्या हुआ, बाकी जगह क्या हुआ, हमने क्या क्या काम किया, क्या साहसिक काम किया। आप सेना को भी विश्वास नहीं करते हैं तो आपसे और क्या अपेक्षा की जाए? आप सेना की शहादत का सबूत मांगते हैं तो आपसे और क्या कहा जाए? कैसे कैसे लोग आपके मित्र हैं और आपके प्रमोट करते हैं जिनको चाइना फंडिंग करता है। आपके पूरे पिताजी के नाम के एनजीओ को कहां कहां से पैसा मिला है, यह चर्चा अनिल जी यहां कर चुके हैं, हमारे प्रवक्ता मित्र कर चुके हैं, मैं दोहराऊँगा नहीं उसको, उसकी फोटो भी आपको दे चुके हैं। लेकिन क्या राहुल गांधी इतनी बेशर्मी से कांग्रेस चाइना के प्रवक्ता बनेंगे? यह सवाल आज मुझे उठाना है। आपके नाना जी के समय 4500 किलोमीटर की जमीन चली गई। राहुल जी, आज मैं आपको कुछ पार्टी के केंद्रीय मंच से कुछ याद दिलाना चाहूँगा।
आपके पर नाना जी जवाहरलाल नेहरू का स्टेटमेंट याद करिए, उन्होंने आकाशवाणी में कहा था my heart goes for Assam, जब भारत की सेनाएँ चीन के द्वारा हराई जा रही थी। और जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा those are land where not a blade of grass grows. तो राहुल गांधी जी, आज आपको मैं एक बात याद दिलाना चाहता हूँ कि महावीर त्यागी एक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सदस्य थे। उन्होंने कहा जवाहरलाल नेहरू जी मेरे सर पर बाल नहीं है, आप अपनी टोपी हटाइए, आपके सर पर भी बाल नहीं है, क्या करेंगे हम दोनों के सर का आप? ये तो आप कुछ पढ़ते नहीं है, होमवर्क करते नहीं है। तिब्बत कब गुलाम हुआ था राहुल गांधी? आज तक है। दलाई लामा कब भागे थे? कुछ मालूम है आपको? कुछ नहीं जानते। लेकिन हर बार आकर के चाइना के प्रवक्ता के रूप में भारत के सेनाओं के मनोबल को कमजोर करने की कोशिश करेंगे। यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और मैंने एक बार यह बात संसद में कही थी, आज मैं पार्टी के मंच से इसको दोहराना चाहता हूँ। राहुल गांधी जी, आपकी सरकार की ऑफिशियल लाइन थी मनमोहन सिंह के समय कि हमने चाइना से सटे भारत के हिस्सों पर इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास करके चाइना को इरिटेट नहीं करना है। ये हमारे ऑफिशियल लाइन है। We have not to unnecessarily irritate China by developing the infrastructure of roads and bridges along the whole Ladakh to Arunachal stretch. और आपके ए के एंथोनी साहब रक्षा मंत्री का पार्लियामेंट में वक्तव्य है, और मैं आज कम से कम टीवी मीडिया से रिक्वेस्ट करूँ उनको दिखाया जाए, एक बार दिखाया गया था। और आज लद्दाख से लेकर अरुणाचल तक राहुल गांधी सारी सड़कें बन गई हैं, सारी पुलिया बन गई है, और सेना के ट्रक सामान लेकर के दौड़ते हैं, औजार लेकर दौड़ते हैं। राफेल के बारे में आपने क्या-क्या कहा ये तो सभी जानते हैं। उस पर भी आज राफेल जब, राफेल जब गरजता हुआ उड़ता है तो भारत अधिक सुरक्षित होता है। तो हम इतना कहना चाहेंगे कि क्या कहीं ना कहीं चाइना भी आपके अलायंस से प्रसन्न हो रहा है क्या? राहुल गांधी, क्या आपको बार-बार चाइना की स्तुति गान करना पड़ता है?
ये मैं संशय के आलोक में यह सवाल उठा रहा हूँ। Mister Rahul Gandhi, on behalf of the BJP, would like to raise an important issue in the light of surrounding suspicious circumstances. क्या हर बार आपके अलायंस की बैठक में चाइना का स्तुतिगान होना जरूरी है क्या? यह बड़ा गंभीर सवाल है और इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि आपके अलायंस को सपोर्ट करने वाले बहुत से मीडिया हाउसेस चाइना के द्वारा फंडेड है, तो आप ही लोगों ने कहा है। कभी होगा तो पूरा विस्तार से हम विषय आपके सामने रख देंगे। <clears throat> आज पार्टी की ओर से हमें एक और बहुत गंभीर सवाल उठाना है। यह इस देश की जनता को तय करना है, क्या वो ऐसी पार्टी और ऐसे नेता को चुनेगी जो भारत के विकास, गरीबों के विकास और भारत की रक्षा के प्रति प्रतिबद्ध हो, कमिटेड हो, या ऐसे अलायंस को चुनेगी जहाँ हर चीज के दाम लगते हैं। यह है बड़े सवाल और इसमें भारत की सुरक्षा का भी बहुत बड़ा सवाल है। और मुझे ये बात जरूर कहनी है कि जिस तरीके से विकल्प का अभाव, ये बात चूँकि यहाँ से कही गई है शायद कल परसों में, मैं उसको दोहराऊँगा। उनके अलायंस में न नीति है, न नीयत है, न कार्यक्रम है, न भारत के विकल्प और भविष्य की रूपरेखा है। न नीति, न नीयत, न कार्यक्रम, न विकल्प की रूपरेखा। और उस अलायंस के लोगों को समझना पड़ेगा कि नरेंद्र मोदी की सरकार क्यों लोकप्रिय है। इसलिए कि 50 करोड़ लोगों के अकाउंट खुले हैं, इसलिए कि 27 लाख करोड़ रुपए भेजे गए हैं, लाखों करोड़ रुपए बचे हैं उनके अकाउंट में, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में। इसलिए कि भारत आज दुनिया की डिजिटल पावर बन गया है, इसलिए कि भारत दुनिया की स्पेस पावर बना है, इसलिए कि 11 करोड़ किसानों के अकाउंट में एक बटन दबाते ही 1 लाख करोड़ रुपए जा रहे हैं। इतनी सड़कें बन रही हैं, आज भारत का, भारत में बना हुआ वेपन आज दुनिया में जा रहा है। आज भारत ने अपने एक्सपोर्ट को आगे बढ़ाया है, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग से लेके इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में। इससे आपको परेशानी है। आज भारत के खिलाड़ी दुनिया में क्या नाम कर रहे हैं, इससे आपको परेशानी है। कृपया करके आपके अलायंस के लोग देश का मनोबल न तोड़े। राजनीति होती है, होती रहेगी, लेकिन मोदी विरोध के कारण आप देश का विरोध करने लगे, देश की संकल्प को कमजोर करने लगे, ये बहुत पीड़ादायक है। मित्रों, बाकी तो वो अपना घूमेंगे करेंगे, देश आजाद है, घूमने में क्या दिक्कत है, लेकिन न देश उनकी बात आज सुनता है, न देश उनकी बात आगे सुनेगा। अंतिम बात मुझे क्या कहनी है, फिर मैं आपके प्रश्नों का उत्तर दूंगा। हताशा में हार होती है, आशा में जीत होती है। I repeat, हताशा में हार होती है, आशा में जीत होती है। If you are desperate, you will surely be defeated. If you entertain hope, you may be redeemed. ये तो बहुत पुरानी कहावत है, लेकिन पूरे में बस हताशा है तो हार भी निश्चित है। धन्यवाद।
Neeraj Pandey, ABP News.
Sir, मेरा सवाल आपसे ये है कि लालू प्रसाद यादव के बारे में आपने बहुत सारी बातें की, लेकिन क्योंकि उन्होंने जो कहा कि चंद्रयान गया है उसके लिए वैज्ञानिकों को है, लेकिन वैज्ञानिकों से कहना है कि उनको सूर्य लोक लेके जाएं।
अब इस पर मैं क्या बोलूं, इसके पीछे भी हताशा है ना। सीधा तो आलोचना कर नहीं सकते तो घुमा के कर रहे हैं। अरे भाई, दस साल तो थे ना आपकी सरकार मनमोहन सिंह की, करते आप, अच्छी बात है। अब तो, अब तो मैं बताऊंगा अनिल जी, आपको पता नहीं, आपको एक बार अपनी टीम को लगाइए कि जो उधर से कमेंट हो रहा था उसमें खाली बासठ के पहले नेहरू जी ने क्या किया था यही दिखाया जा रहा था, बाद में कुछ नहीं दिखाया जा रहा था। यह है उनकी स्थिति।
सर, राहुल गांधी ने एक बार फिर से आरएसएस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि उनका जो गठबंधन है उसमें बब्बर शेर भी है और शेरनियां भी हैं, लेकिन संघ वाले, आरएसएस वाले अपनी जिंदगी जीना नहीं जानते और लठ लेकर भाग जाते हैं।
देखिए, मैंने राहुल गांधी के इस सवाल पर संसद में जवाब दिया था और उसको मैं आपके सामने दोहराना चाहता हूं। एक तो पहली बात है, अगर राहुल गांधी आरएसएस का पूरा फॉर्म बोल देंगे तो हमें बहुत संतोष होगा। हमें डाउट है कि उनको आरएसएस का पूरा नाम पता है। मुझे डाउट है उनको आरएसएस के ओरिजिनल संस्थापक का भी नाम पता है। लेकिन राहुल गांधी जी, आज मुझे आपको एक बात कहनी है। आपके पिताजी, आपकी आदरणीय दादी जी और आपके आदरणीय परनाना जी, ये सब आरएसएस को कोसते रहे, इनकी पूरी राजनीति। आज आरएसएस कहां से कहां पहुंच गया, हम सबों को गर्व है, हम उसके स्वयंसेवक रहे हैं। इतनी बड़ी संख्या में एमपी, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री भी संघ का प्रचारक रहा है। तो ये बाकी क्या विकास की दिशा में, क्या वनवासी की दिशा में, क्या शिक्षा के क्षेत्र में इतना संघ का विस्तार हुआ है।